सिविल केसेस की अगर बात की जाए तो हमारे देश में आधे से भी ज़्यादा सिविल केसेस लैंड या प्रॉपर्टी मैटर्स को लेकर होते हैं। बाकी family matters, money recovery, IPR और भी दूसरे मैटर्स होते हैं। सिविल केस में हम अपने सामने वाली पार्टी यानी डिफेंडेंट से अपना हक पाना चाहते हैं या फिर हम उससे कंपनसेशन की मांग करते हैं। यहाँ हमारा मकसद डिफेंडेंट को सज़ा दिलवाना नहीं होता, इसलिए यहाँ हम एफआईआर नहीं करते, सीधा कोर्ट में सूट फाइल करते हैं। पर हमारे देश में सिविल सूट फाइल करने का एक प्रोसेस है। अगर हम वो प्रोसेस को फॉलो नहीं करते हैं तो हमारा सिविल सूट डिसमिस भी हो सकता है। तो चलिए जानते हैं कि किस तरीके से एक सिविल सूट फाइल किया जाता है, सिविल सूट फाइल करने का क्या प्रोसेस है। हम इस वीडियो में सिविल कोर्ट का पूरा प्रोसीजर स्टेप बाय स्टेप जानने की कोशिश करेंगे। तो चलिए शुरू से शुरुआत करते हैं। एक सिविल मामले की शुरुआत तब होती है जब एक पार्टी ये क्लेम करती है कि उसे किसी दूसरे पार्टी की किसी एक्शन की वजह से नुकसान हुआ है और वो पार्टी कोर्ट में सूट फाइल करके, प्लेंट फाइल करके रिलीफ की मांग करती है। प्लेंट ये एक रिटन कंप्लेंट होता है जो प्लेंटिफ डिफेंडेंट्स के अगेंस्ट फाइल करता है। पूरा सिविल सूट इसी प्लेंट पर बेस्ड होता है। प्लेंट में कोर्ट का नाम, पार्टीज की डिटेल्स, facts, रिलीफ, जुरिस्डिक्शन, वो सारी चीज़ें होती है जो कि हमें सीपीसी के ऑर्डर सेवन में दी गई है। प्लेंटिफ को प्लेंट अफर्म या नोटरी करवाकर प्रॉपर कोर्ट फी के साथ कोर्ट के फाइलिंग डिपार्टमेंट में फाइल करनी होती है। अगर सारी चीज़ें प्रॉपरली होती है तो ही कोर्ट डिफेंडेंट्स के अगेंस्ट समन या नोटिस इशू करके डिफेंडेंट को कोर्ट में बुलवाता है। पर यहाँ मैं समन से पहले आप लोगों को एक बहुत ही छोटा सा डिपार्टमेंटल प्रोसेस बता दूँ, जो कि जब आप प्रैक्टिकली सूट फाइल करने जाओगे तब आपको बहुत ही काम आएगा। जैसे ही हम प्लेंट फाइलिंग डिपार्टमेंट में फाइल करते हैं तभी कोर्ट क्लर्क अपने रजिस्टर में एंट्री करके हमें लॉजिंग नंबर, स्टैम्प नंबर देता है, जिसके बाद हमारा प्लेंट चेकिंग डिपार्टमेंट में दे दिया जाता है, जहां चेकिंग ऑफिसर ये चेक करता है कि जो सूट फाइल किया गया है उसका फाइल करने का टाइम लिमिट ख़त्म हुई है कि नहीं, सूट सही कोर्ट में फाइल किया गया है कि नहीं, प्रॉपर कोर्ट फी पे की गई है कि नहीं, सूट बार्ड बाय लॉ है कि नहीं, और भी ऐसी चीज़ों को अच्छे से चेक किया जाता है। अगर कुछ गलतियां निकलती हैं तो ऑफिस ऑब्जेक्शन निकाला जाता है, पर अगर कोई ऑब्जेक्शन ना हो तो रजिस्ट्रार या प्रोटोनोटरी रजिस्ट्रार अपना एंडोर्समेंट देकर हमारा सूट एडमिट कर देते हैं और हमें सूट नंबर दे दिया जाता है। ये पूरा प्रोसेस कोर्ट डिपार्टमेंट में ही चलता रहता है। जहां हमारा काम बस इतना होता है कि अगर कोई ऑब्जेक्शन निकलता है तो सारे ऑब्जेक्शन को रिमूव करना और डिपार्टमेंट से हमारे मैटर का suit number, first hearing date कौन सी है, किस कोर्ट रूम नंबर में हमारा मैटर चलेगा यानी कोर्ट रूम नंबर, ये पता लगवाना।
अगर सारी चीज़ें प्रॉपरली है तो हमारा केस कोर्ट रिकॉर्ड में आ जाने के बाद कोर्ट डिफेंडेंट्स के अगेंस्ट समन या नोटिस इशू करता है, ताकि डिफेंडेंट को भी पता चले कि उसके अगेंस्ट सिविल प्रोसीडिंग शुरू की गई है और वो कोर्ट में आकर अपना डिफेंस करे। सम्मन हम इनमें से किसी भी मोड के ज़रिए डिफेंडेंट को सर्व कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है कि अगर हमारे पास डिफेंडेंट का एड्रेस या फिर कॉन्टैक्ट नंबर ना हो तो कोर्ट से परमिशन लेकर सम्मन या नोटिस को न्यूज़पेपर के थ्रू भी पब्लिश कर सकते हैं। सम्मन या नोटिस सर्व हो जाने के बाद अब यहाँ दो चीज़ें हो सकती है। या तो सम्मन मिल जाने पर डिफेंडेंट कोर्ट की फिक्स की गई हुई डेट में कोर्ट में हाजिर हो जाता है, या फिर डिफेंडेंट सम्मन मिल जाने पर भी कोर्ट में हाजिर नहीं होता। अगर डिफेंडेंट सम्मन मिल जाने के बावजूद भी कोर्ट में हाजिर नहीं हो रहा है तो ऐसे केस में एक्सपार्टी प्रोसीडिंग शुरू की जाती है, जहां प्लेंटिफ के एविडेंस रिकॉर्ड किए जाते हैं, प्लेंटिफ के आर्गूमेंट को सुना जाता है और फिर जजमेंट और डिग्री दे दी जाती है। ये तो हमने देखा एक्सपार्टी प्रोसेस, पर अगर समन सर्व हो जाने पर डिफेंडेंट कोर्ट में आ जाता है, अपीयर हो जाता है, तो डिफेंडेंट को कोर्ट में रिटन स्टेटमेंट फाइल करनी होती है। रिटन स्टेटमेंट प्लेन का रिप्लाई होता है, जो कि डिफेंडेंट को सम्मन या नोटिस मिल जाने के 30 दिनों के अंदर ही फाइल करनी होती है। और अगर कोर्ट से परमिशन मिली हो तो ज़्यादा से ज़्यादा 90 दिनों के अंदर रिटन स्टेटमेंट फाइल किया जा सकता है। अगर फिर भी रिटन स्टेटमेंट फाइल नहीं होती है तो कोर्ट प्लेन के बेस पर ही अपना डिसीज़न ले सकता है। रिटन स्टेटमेंट में डिफेंडेंट अपने साइड का फैक्ट रख कर अपना डिफेंस करता है। अगर डिफेंडेंट प्लेंट में लिखी हुई किसी भी बातों को स्पेसिफिकली डिनाई नहीं करता है तो कोर्ट ये मानकर चलता है कि डिफेंडेंट उस चीज़ को एडमिट कर रहा है। रिटन स्टेटमेंट के ज़रिए डिफेंडेंट सेट ऑफ या फिर काउंटर क्लेम भी कर सकता है। मान लीजिए डिफेंडेंट अपना रिटन स्टेटमेंट में सेट ऑफ या काउंटर क्लेम का दावा करता है तो ऐसे केस में प्लेंटिफ को कोर्ट में रीएप्लीकेशन फाइल करना होता है। एप्लीकेशन जो कि रिटन स्टेटमेंट का रिप्लाई होता है, जो कि प्लेंटिफ की तरफ से कोर्ट में फाइल किया जाता है। यहाँ मैं आपको बता दूँ, एप्लीकेशन इन तीन सिचुएशन में ही फाइल किया जा सकता है। फिर दोनों ही पार्टीज़ को अपनी प्लीडिंग और सबमिशन को और स्ट्रॉन्ग करने के लिए यहाँ कोर्ट पार्टीज़ को ये भी मौका देता है कि वो कोर्ट में अपने अपने तरीके से अपने केस के रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स कोर्ट में प्रोड्यूस और फाइल करें। यहाँ ये ज़रूरी होता है कि जो भी डॉक्यूमेंट्स पार्टीज कोर्ट में प्रोड्यूस कर रही है वो ओरिजिनल हो और उस डॉक्यूमेंट की कॉपी अपोजिट पार्टी को भी दे दी जाए, और जो भी डॉक्यूमेंट्स कोर्ट में फाइल या प्रोड्यूस नहीं किए गए हैं तो उन डॉक्यूमेंट्स पर आगे जाकर कोई आर्गूमेंट्स नहीं किया जा सकता। यहाँ दोनों ही पार्टीज एक दूसरे के फाइल किए हुए हर एक एक डॉक्यूमेंट्स को या तो एडमिट करते हैं या फिर डिनाई। ये हो जाने के बाद कोर्ट इशू फ्रेम करता है।
सूट के डिस्प्यूट को ध्यान में रखते हुए ही इशू फ्रेम किए जाते हैं। कोर्ट के द्वारा जो इशू फ्रेम किए जाते हैं उनके बेस पर ही आर्गुमेंट और विटनेस को एग्जामिन किया जाता है। फिर कोर्ट में दोनों ही पार्टीज अपने अपने गवाहों की लिस्ट कोर्ट में सबमिट करते हैं, जहां पार्टीज जो भी विटनेसेस को कोर्ट में प्रोड्यूस करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। यहाँ पार्टीज खुद ही विटनेसेस को बुला सकती है या फिर कोर्ट सम्मन देकर विटनेसेस को बुलाता है और फिर जो भी विटनेसेस कोर्ट में प्रोड्यूस किए जाते हैं उनका क्रॉस एग्जामिनेशन होता है। सबसे पहला प्लेंटिफ अपना और अपने विटनेसेस का कोर्ट में एफिडेविट फॉर्म में एविडेंस फाइल करता है और फिर डिफेंडेंट को जो भी एविडेंस फाइल किए गए हैं उस पर क्रॉस एग्जामिनेशन करने का मौका दिया जाता है। फिर ठीक उसी तरीके से डिफेंडेंट को भी मौका दिया जाता है कि वो अपने और अपने विटनेसेस का एविडेंस कोर्ट में फाइल करें और फिर प्लेंटिफ की तरफ से क्रॉस एग्जामिनेशन लिया जाता है। सारे विटनेसेस की गवाही हो जाने के बाद मैटर को फाइनल हियरिंग के लिए रख दिया जाता है, जहां दोनों ही पार्टीज के बीच आर्गुमेंट होता है। पहले प्लेंटिफ की तरफ से आर्गुमेंट किया जाता है और फिर डिफेंडेंट की तरफ से आर्गुमेंट होता है। अगर पार्टी चाहे तो वो रिटन आर्गुमेंट भी कोर्ट के सामने पेश कर सकती है। कोर्ट दोनों ही पार्टीज को अपनी अपनी बात रखने का पूरा मौका देता है। और फिर क्या, पार्टीज के बीच फाइनल आर्गुमेंट हो जाने के बाद अदालत तमाम गवाहों के बयानात और सबूतों को मद्देनज़र रखते हुए कोर्ट अपना फैसला सुनाकर जजमेंट और डिक्री पास करता है। यहाँ मैं आपको बता दूं, फाइनल आर्गुमेंट हो जाने के 30 दिनों के अंदर ही कोर्ट को अपना जजमेंट देना होता है, जहाँ जजमेंट डिटेल में होता है। जजमेंट में कोर्ट जो भी सूट का इशू होता है उसे आंसर करता है रीज़न के साथ, तो वही डिक्री में पार्टी को क्या अधिकार रिलीफ मिला है वो दिया होता है। जिस पार्टी के फेवर में कोर्ट अपना फैसला देता है उसे डिक्री होल्डर कहा जाता है और जिस पार्टी के अगेंस्ट कोर्ट अपना फैसला देता है उसे जजमेंट डेटर कहा जाता है। अगर जजमेंट डेटर कोर्ट की डिक्री को नहीं मानता है या फिर उसका पालन नहीं करता है तो ऐसे में decree holder execution of decree का एप्लीकेशन कोर्ट में फाइल कर सकता है। अगर कोई भी कंसर्न पार्टी कोर्ट के फैसले से सेटिस्फाई नहीं है तो वो रिव्यू, रिवीजन या फिर अपील भी कर सकती है। रिव्यू के लिए पार्टी सेम कोर्ट में अप्लाई कर सकती है और वही रिवीजन और अपील के लिए हायर कोर्ट में अप्लाई किया जाता है। ये सिविल प्रोसीजर पूरा हो जाने के लिए कई बार सालों साल बीत जाते हैं, लेकिन सूट फाइल होते ही हम कई सारे मोशन या एप्लीकेशन कोर्ट में मूव करते हैं, जैसे कि कोर्ट से स्टे ऑर्डर पाने के लिए, कोर्ट रिसीवर अपॉइंट करने के लिए, कोर्ट कमिश्नर अपॉइंट करने के लिए, अरेस्ट या प्रॉपर्टी अटेस्ट करने के लिए और भी कई सारे एप्लीकेशन हम कोर्ट में मूव करते हैं। यहाँ मैं आपको एक चीज़ बता दूँ, ये प्रोसीडिंग के चलते प्लेंटिफ चाहे तो सूट को विड्रॉ भी कर सकता है या फिर पार्टीज आपस में सेटलमेंट, कॉम्प्रोमाइज़ भी कर सकती है और कोर्ट में कंसेंट टर्म भी फाइल कर सकती है।
तो हमने देखा पूरा civil process step by step. Next video में हम जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरीके से step by step 138 negotiable instrument act के मैटर कोर्ट में चलाए जाते हैं और चेक्स बाउंस हो जाने पर ड्रॉवी को क्या करना चाहिए और किस तरीके से 138 नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट के मैटर कोर्ट में फाइल किए जाते हैं। तो हम फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में एक नए लीगल टॉपिक के साथ।